जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर और सूर्यबाला जी का जीवन परिचय यहाँ पर देखेंगे। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है, वीडियो पूरा अवश्य देखना है आपके लिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। ये hindisahitya की उपन्यासकार और कहानीकार के रूप में प्रसिद्ध हैं सूर्यबाला जी। तो आज का अपना यहाँ पर इनसे संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए ये रहा आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन। सूर्यबाला का प्रथम उपन्यास कौन सा है? ये आपके यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताएं। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है मेरे संधि पत्र, आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर सी। सूर्यबाला का जन्म कब हुआ था ये बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका दो है और दो का राइट आंसर बताइए। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर है उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी, आपका सही आंसर है उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी। यहाँ पर पूछा है आपसे कि सूर्यबाला जी का जन्म कहाँ हुआ था, बताइए। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन है और तीन का सही आंसर बताना है। सूर्यबाला जी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है तीन का विकल्प नंबर बी बनारस उत्तर प्रदेश आपका सही आंसर होगा। बनारस उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था सूर्यबाला जी का। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर पूछा है सूर्यबाला ने अब तक कितनी रचनाएं प्रकाशित करवा दी हैं? पचास या पिचहत्तर, सौ या एक सौ पचास। तो इन्होंने कितनी रचनाएं प्रकाशित करवा दी हैं सूर्यबाला ने? तो आपका सही आंसर है एक सौ पचास, यानी कि विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है सूर्यबाला का अंतिम उपन्यास मेरे संधि पत्र कब प्रकाशित हुआ, बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर, और यहाँ पर आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर क्या है? विकल्प नंबर सी राइट आंसर है उन्नीस सौ पचहत्तर आपका सही आंसर होगा। उन्नीस सौ पचहत्तर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छः पूछा है कि सूर्यबाला को साहित्यिक योगदान के लिए कौन सा पुरस्कार दिया गया? क्वेश्चन नंबर छः है, महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर <coughs> सही आंसर होगा उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर है। उपरोक्त सभी पुरस्कार इनको दिए गए हैं साहित्यिक क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है इनमें से कौन सा कहानी संग्रह सूर्यबाला का नहीं है? नहीं पूछा है क्वेश्चन नंबर सात में, और आपका सही आंसर है जिनावर। जिनावर आपका राइट आंसर होगा। जिनावर ये जो विकल्प नंबर सी है वह आपका सही आंसर है। इनमें से कौन सा कहानी संग्रह सूर्यबाला का है बताइए, क्या होगा सही आंसर?
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है आठ और आठ का राइट आंसर उपरोक्त सभी कात्यायनी संवाद और मानुष ग्रंथ और थाली भर चाँद, ये जो है मानस ग्रंथ है यहाँ पर, तो इस ये जो है कहानी संग्रह है, उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सा उपन्यास सूर्यबाला का नहीं है बताइए, कौन सा उपन्यास सूर्यबाला का नहीं है? क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है नौ और नौ का राइट आंसर आपका यहाँ पर क्या होगा? तो बिल्कुल सही आंसर बताया है, क्या बताया है? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी यानी कि आवा आपका राइट आंसर होगा। सूर्यबाला को किस वर्ष का भारत भारती सम्मान दिया गया था? किस वर्ष का सम्मान इनको प्रदान किया गया था भारत भारती? क्वेश्चन नंबर दस है और दस का राइट आंसर बताना है। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और राइट आंसर है 2019 का भारत भारती सम्मान जो है ये सूर्यबाला जी को दिया गया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा है इनमें से कौन सा ग्रंथ है लेख, इनमें से कौन सा व्यंग्य लेख सूर्यबाला का नहीं है बताइए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर ग्यारह है और ग्यारह का सही आंसर बताना है तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है वह कहाँ है, वह कहाँ है ये जो व्यंग्य लेख है सूर्यबाला जी का नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका बारह पूछा है कि सूर्यबाला ने इनमें से कौन सा धारावाहिक नहीं लिखा है? चंद्रकांता या ना किन्नी ना या पलाश के फूल या निर्वासित, कौन सा धारावाहिक नहीं लिखा है? तो क्वेश्चन नंबर बारह है और राइट आंसर है चंद्रकांता आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन पूछा है एक इंद्रधनुष जुबैदा के नाम कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर, प्रकाशन वर्ष बताइए क्या माना जाता है इसका प्रकाशन वर्ष एक इंद्रधनुष जुबैदा के नाम और आपका सही आंसर है उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौदह यहाँ पर पूछा है थाली भर चाँद कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है, इसका प्रकाशन कब हुआ? उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ पचासी, यहाँ पर दो हो गए हैं विकल्प पचासी पचासी वाले। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? तो आपका राइट आंसर है कि थाली भर चाँद कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है उन्नीस सौ अट्ठासी माना जाता है, बिल्कुल सही। मानुष गंध, मानुष गंध कहानी संग्रह का प्रकाशन कब हुआ? 2007 में, 2008 में, 2005 में या 2010 में? और आपका यहाँ पर सही आंसर है मानुष गंध कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष 2005 ईस्वी में हुआ, तो विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा है कात्यायनी संवाद कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए। क्वेश्चन नंबर 16 है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा है कात्यायनी संवाद कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए।
तो आपका सही आंसर है उन्नीस सौ छियानवे, आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही, उन्नीस सौ छियानवे आपका सही आंसर होगा। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखे सूर्यबाला जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर थे। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। और इसी तरह के बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड कीजिए, जहां पर आपके लिए hindisahitya की टेस्ट सीरीज, hindisahitya का संपूर्ण कोर्स आपके लिए बहुत ही कम दामों में यहाँ पर उपलब्ध है। ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज फ्री करवाई जाती है, तो इससे भी आप अवश्य जुड़ें। Self study classes app download कीजिए प्ले स्टोर से और अपनी तैयारी में लग जाइए। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद।